Back to my YouTube channel GYAN Tech Series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आपने अभी तक Paytm Account नहीं बनाया है तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप Paytm Account kaise banaye, इस वीडियो को यही स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। बस आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आपके समझ में आने वाला है। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। हम आ जाते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में और यहाँ पर आपको टाइप करना है paytm। जैसे आप paytm सर्च करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पर इस एप्लीकेशन को 100 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड करके रखा है। ऐसा कुछ आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन को करना है इंस्टॉल और इंस्टॉल करने के बाद करना है ओपन। जैसे आप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो होने वाला है। आपको करना क्या है, लेफ्ट साइड में ऊपर आपको एक आइकॉन शो होगा, वहां पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर लिखा है वेलकम टू paytm, फिर लिखा है log in to continue and create an account. आपने अभी तक अकाउंट नहीं बनाया है तो आपको सिंपली से क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर करना है क्लिक। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर फटाफट से अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू सीरियसली का, यहाँ पर क्लिक करके आपको अलाउ में क्लिक करना है। और जैसे ही आप अलाउ में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेंगे। जो भी आपने नंबर डाला है उसमें एक वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा, जिसे बोलते हैं OTP। OTP आपका 6 डिजिट का होगा। जैसे कि आप यहाँ पर अपना OTP जो भी आपके मोबाइल में आ जाता है, आने के बाद डालना है और डालने के बाद सिंपली आपको कंफर्म में क्लिक करना है। जैसे आप कंफर्म में क्लिक करेंगे, यहाँ से आपका पूछेगा केवाईसी करने के लिए बैंक अकाउंट अगर लिंक करना है तो लिंक बैंक अकाउंट में करेंगे, या फिर आप I will link bank account later में क्लिक कर देंगे। अब यहाँ से आपका अकाउंट बन चुका है। इसके बाद लेफ्ट साइड में आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करके नीचे आपको जाना है सेटिंग पर, और सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपकी सेटिंग खुल जाएगी। फिर थोड़ा सा नीचे जाना है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है आपको अकाउंट का। अकाउंट में आपको करना क्या है, अपने अकाउंट के हिसाब से अपनी डिटेल यहाँ पर डाल सकते हैं। लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं। लैंग्वेज को चेंज करने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर आपको अपने अकाउंट के डिटेल यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं योर अकाउंट की, तो यहाँ पर आपके पर्सनल डिटेल में क्लिक करके अपनी पर्सनल डिटेल यहाँ पे डाल सकते हैं, अपना नाम डाल सकते हैं, अपनी ईमेल आईडी एक्टिवेट कर सकते हैं, अपनी प्रोफाइल फ़ोटो को भी लगा सकते हैं। यूपीआई की बात करते हैं, यहाँ पर अपने बैंक को सेलेक्ट करके यूपीआई भी यहाँ से बना सकते हैं। तो ऐसे ही आपको बनाना है अपने 2021 की अपने अकाउंट अपने paytm एप्लीकेशन पर। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नया है तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.